असर हिंदू अल्पसंखे को पर पड़ रहा है बांगलदेश से आ रही रिपोर्ट्स के मुताबिक हिंदू बहुली लाकों से लगाता हत्या आग जनी और लूट पार्ट की खबरे आ रही हैं इंसा के बीच हिंदू मंदिरों को भी निशाना बनाया जा रहा है बांगलादेश में तख्ता पलट के बाद जारी हिंसा का सबसे ज्यादा असर हिंदू अल्पसंखे को पर हू रहा है पूरे बांगलादेश से हिंदू पर हमले और उनकी संपत्यों में आग जनी की खबरे आ रही हैं हिंदू के घरों और मंदिरों को चुन-चुन कर उनकी पर हमला किया जा रहा है इसलिए जावाश्व माई उल्टो दिख्थे के शे आमार बाशार मुद्धे ठूके आमार बाभा एक जुन ब्याफ्षा करे स्यतार्भयाफ्षारपोदिष्टाण आमार भाई यक जुन डाक्तब चोटोका काछे डा यश्यवियो स्यलिधिता जक्लFr०्ध trongुमya pak酒ा माले लोगनों जोग बोलेन, एक्टा, एक्टा, ग्लास बोलेन, कि छुराखे नाइ, पीता ये भाईया गोलाई से, बाबा जातो टुकु पार्शे चभीतु से, बाबारे मार्से, बाबार गाये हाथ दी से, आवन छोटो काका तो पलाई है, समन छोटो काके, ओरा कुष्ति से, बादे आमन इंडिया जाब हो, आमना शाधिन देशी बस कोरी ना, आमना उदेशन नागोरिक ना, तो तले क्यानों अमने शाधिन देरों को महोँ दे, आमना तो शाधिन दो टा, ठीका से, जोब ही ठीका से वर्ड हिंदू फेडरेशन के बांगलादेश चैप्टर की रिपोर्ट की मुतामिक हिर की जा रही है, धर्म गुरुओं के साथ साथ, विश्व हिंदू परिशत और आरसेश जैसी सस्थाएं भी, बांगलादेश में हिंदू पर हो रहे, अत्याचार का विरोध कर रही है, साथ ही, सरकार से मांग भी कर रही है, कि बांगलादेश में हिंदू की सुरक्षा का प्रबंध किया जाए। पंगलादेश में सबसे ज्यादा अल्पसंक्यक हिंदू ही हैं। ऐसे में उनके सुरक्षा अब एक बड़ा मुद्दा बंती जा रही है। पंगलादेश Bureau of Statistics के मताबिक देश भर में सबसे ज्यादा 7.95% अल्पसंक्यक हिंदू ही हैं। इसके बाद बौध और इसाई आते हैं। तक्ता पलट के बीच जारी हिंसा के बीच बंगलादेश में रहने वाले भारतिये अब सदेश लोटने लगे हैं। शेख हसीना के देश छोड़ने के बाद बांगलादेश में हिंदों के साथ हो रही हिंसा का असर इनके चेहरे पर साफ पढ़ा जा सकता है बांगलादेश में तक्ता पलट की साजिश में I.S.I. का नाम भी सामने आ रहा है ऐसे में माना जा सकता है कि बांगलादेश में हिंदूओं पर हो रहे हमले सुनियोजित और एक सोची समझी साजिश का हिस्सा हो सकता है बांगलादेश में अब अंतरिम सरकार का गठन होनी जा रहा है ऐसे में हिंदों की सुरक्षा एक ऐसा मुद्दा है जिसका असर आने वाले समय में भारत बांगलादेश के संबंदों पर भी दिखाई देगा तकता प्लट का जो मुखे आर्किटेक्ट इसलामिक चात्र शिविर है जो जमाते इसलामिकी चात्र यूनिट है सूत्रों के मताबिक पिछले दो सालों में बड़ी तादात में इसलामी चात्र शेवर से जुड़े चात्रों ने अलगले उनिवर्सिटीज में एडमिशन लिया और यही से शुरू हुआ चात्रों को भड़काने करका नतीजा यह हुआ कि अरक्षन के मुद्दे पर जो लोग पिछले दो महिनों में सरकों पर उत्रे वो यूनिवर्सिटी के चात्री थे इस संगठन की पाकिस्तानी खुफिय अजन्सी आएसाई से बहुत ही गहरे तालुकात है संगठन जमाते इसलामी को यह संगठन अभी फुल ऑन एक्टिव है बंगलादेश से शेख हसीना की सरकार को उखाड फेकने में सबसे बड़ा रोल जमाते इसलामी के चात्र संगठन इसलामिक चात्र शिविर नहीं निभाया है आरक्षन के खिलाब पिछले दो महिनों से सडको पर धरना प्रदर्शन कर रहे चात्र इसलामिक चात्र संगठन के ही हैं दावा किया जा रहा है कि पिछले दो सालों से बांगलादेश के अलग-अलग विश्ववी द्यालों में इसलामिक छातर श्रिबिर के कई कैडर भरती हुए हैं यहीं से विश्ववी द्याले के छात्रों को भढ़काने का काम शुरू किया गया वैसे तो बांगलादेश के जादतर युनिवरस्टी और कॉलेजु में इसलामिक छातर शिबर का दबदबा है लेकिन धाका युनिवरस्टी, चटगाउं युनिवरस्टी, जांगीर युनिवरस्टी, इसके लावा सिलहट युनिवरस्टी और राजशाही युनिवरस्टी जमात इसलामी का गड़ माना जाता है यहां आपको जमात इसलामी की डीटेल जरूर देखनी चाहिए क्योंकि बंगलदेश में बगावत की आग भड़काने में इस संगठन की जिम्मधारी बहुत बड़ी है ये बैन कटल इसलामिक संगठन होने के आधार पर लगाया गया था और जमात इसलामी पर आतंग बाद विरोधिया धिनियम के तहत आक्शन भी हुआ था इसके लावा जमात इसलामी पर आरोप है कि पाकिस्तान के साथ मिलकर ये काम करता है और बंगलदेश की आजादी के वक्त जमात इसलामी ने पाकिस्तान का साथ दिया था यही वज़ा है कि बांगलादेश की आजादी के बाद शेक मुझीबुर रह्मान ने जमात इसलामी को बैन कर दिया था लेकिन ताना शाह जियाओर रह्मान ने जमात इसलामी से बैन हटा दिया साजेश का किरदार नमबर तीन पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आई एसाई छात राजनिती के अलावा जमात इसलामी संगठन मदर्सों की गतिविधी में भी सक्रिय है मालदीव की तर्ज पर बांगलादेश में भी इंडिया आउट अभियान शुरू किया